नहीं दोस्तों, जब से कोरोना आया है तब से कई सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जहाँ पे कि मतलब खाने पीने के लाले पड़े हुए हैं और उन्हीं सेक्टर्स में से एक ऐसा सेक्टर है जिसको कि हम लोग सिनेमा जगत का बहुत अहम हिस्सा भी मानते हैं, मतलब कि मूवी थिएटर्स। अभी नवंबर के बाद से, मतलब दीपावली के बाद से कहना ज़्यादा सही रहेगा कि लोगों के जहन में एक बात आनी शुरू हो गई थी कि शायद अब कोविड ख़त्म होने वाला है और धीरे धीरे ही सही लेकिन अगले चार छः महीनों में ये चीज़ पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगी और चीज़ों का नॉर्मलाइज होना भी शुरू हो गया था, सभी चीज़ें खुलना शुरू हो गई थी। बेसिकली लोगों के मन से डर खत्म होता जा रहा था। लेकिन अभी पिछले पंद्रह दिनों में जिस तरीके से कोविड नए नए वेरिएंट्स के साथ वापस आया है, तो एक बार फिर से देश में अलग अलग जगह पर लॉकडाउन का डिक्लेरेशन होना और फिर उसके बाद लगातार अलग अलग सेवाओं का एक एक करके बंद होना, ये बता रहा है कि देश एक बार फिर से लॉकडाउन की गर्त में जाने वाला है। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा नुकसान होने वाला है, ये आज के वीडियो में हम जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो है bollywood के बारे में। देखिए, bollywood अभी भी कई सेक्टर्स की अगर हम बात करें, कई जगहों की बात करें, तो वहाँ पे bollywood अपनी पब्लिक से अभी भी अपील करता हुआ दिखाई दे रहा है कि भाई आप लोग थिएटर्स में जाकर मूवी देखिए। हालांकि जो bollywood की बड़ी बड़ी मूवीज़ हैं उन सभी की डेट्स लगातार पोस्टपोन होती जा रही हैं और ये समझ में बिल्कुल भी नहीं आ रहा है कि आने वाले टाइम में कब ये मूवीज़ रिलीज़ हो पाएंगी। कई बड़ी मूवीज़ जैसे कि Akshay kumar की sooryawanshi, रणवीर सिंह की 83, ये सब रिलीज़ के लिए तैयार रखी हुई हैं, लेकिन ये रिलीज़ हो नहीं पा रही हैं। इनको आप कह ही नहीं सकते कि मूवीज़ कब रिलीज़ होंगी, प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अब तो ऐसा लग रहा है कि आने वाले छः आठ महीने फिर से एक बार कोविड में ही जाने वाले हैं। तो ऐसे में जाहिर सी बात है भाई, एक जो हाइप क्रिएट होती है किसी भी मूवी को लेकर, मान लीजिए बाहुबली रिलीज़ होने वाली थी, उसको लेकर एक हाइप क्रिएट हुई थी और किसी कारणवश अगर वो मूवी बार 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 डिले होती जाती है साल डेढ़ साल, तो वो एक हाइप ख़त्म हो जाती है और ऐसे में उस मूवी का उसको बिजनेस करना बहुत हद तक खतरे में पड़ जाता है कि यार ये बिज़नेस शायद नहीं कर पाएगी। ऐसे में एक अच्छा और सेफ ऑप्शन माना जाता है OTT कि भैया आप OTT पर रिलीज़ कर दीजिए। लेकिन जो बड़े फिल्मकार हैं उनके मन में कहीं ना कहीं लालच है कि भैया OTT पर रिलीज़ कर देंगे तो एक बहुत बड़ा हिस्सा प्रॉफिट का हमारे हाथ से छूट जाएगा। तो ऐसे में कई सारे फिल्म मेकर्स ऑलरेडी ये चीज़ कह चुके हैं कि भाई हम OTT पे तो अपनी मूवी बिल्कुल भी रिलीज़ नहीं करने वाले हैं। अब OTT पे रिलीज़ ना करने का निर्णय लेकर उनके पीछे कारण ये था कि भाई टाइम तो नॉर्मल हो ही रहा है, आने वाले कुछ समय में थिएटर्स खुली जाएंगे, उसके बाद हम लोग जो मूवीज़ हैं वो थिएटर में ही रिलीज़ करेंगे, जिससे कि दर्शक भी धीरे धीरे आने लगे। और जाह्नवी कपूर की जो अभी रूही रिलीज़ हुई थी, उसके रिलीज़ के बाद से ये लोग ये कयास लगा रहे थे कि अब धीरे धीरे मूवीज़ को थिएटर में रिलीज़ किया जाएगा। मास्टर एक साउथ की मूवी आई थी, वो भी थिएटर्स में ही रिलीज़ हुई थी। तो इस तरीके से लोगों के जहन में एक बात तो आ चुकी थी कि भाई bollywood वालों के जहन में कि भाई धीरे धीरे ही सही लेकिन चीज़ें नॉर्मल हो रही हैं, जितने ही बड़े प्रोजेक्ट्स हैं उन सभी को हम थिएटर में ही रिलीज़ करेंगे। कई लोगों ने इसका डिक्लेरेशन भी कर दिया था। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, सडनली कोविड ने फिर से करवट बदली है और हालात बद से बदतर हो गए हैं, पिछले बार से ही बदतर हो गए हैं। मतलब कल की डेट में एक लाख अस्सी हज़ार मरीज़ एक दिन में पूरे भारत से मिले, ये वाकई में चिंताजनक विषय है। और अब महाराष्ट्र में भी लॉकडाउन लगा दिया गया है, तो ऐसे में सिनेमा घर का बंद होना लाजमी सी बात है। लेकिन अब जो निर्णय ले रहे हैं बड़े फिल्म मेकर्स वो बड़ा चौंकाने वाला है। इस खबर की तरफ से समझिए कि पिछले साल की तरह इस साल भी कोरोना ने पूरे देश में तबाही मचा दी है। देश एक बार फिर से लॉकडाउन की ओर बढ़ रहा है। वहीं कोविड के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए हाल ही में महाराष्ट्र के सीएम Uddhav Thackeray ने एक बार फिर से सिनेमा घरों को बंद करने का फैसला लिया है।
अब ओटीटी पर रिलीज़ होगी sooryawanshi, इस तरह की खबरें सामने आने लगी हैं। ऐसे में अब bollywood की कई बड़ी फिल्में की रिलीज़ डेट को फिर से आगे बढ़ाया जा रहा है। हाल ही में आई थी एक खबर कि Akshay kumar की फिल्म sooryawanshi को पोस्टपोन किया गया है। वहीं अब खबर यह आ रही है कि फिल्म एक जानकारी फिल्म एक खास जानकारी सामने आई है। बताया जा रहा है कि अब फिल्म के मेकर्स ने OTT Platform को sooryawanshi को रिलीज़ करने की प्लानिंग करी है, लेकिन ये थोड़ा हटके होगा। सूत्रों के मुताबिक फिल्म को देखने के लिए ई टिकट खरीदना होगा, यानी कि यूज़र को पे पर व्यू के हिसाब से पैसों का भुगतान करना पड़ेगा, तभी दर्शक घर बैठे फिल्म को देख पाएंगे। सीएम उद्धव ठाकरे फिल्म निर्माताओं के साथ उन्होंने एक मीटिंग करी। कुछ दिनों पहले ही फिल्म इंडस्ट्री वालों ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को एक पत्र लिखा था, जिसमें उन्होंने लॉकडाउन न लगाने की अपील की थी। जिसके बाद सीएम उद्धव ठाकरे ने फिल्म निर्माता और निर्देशकों से जुड़ी तमाम संस्थाओं के साथ एक मीटिंग रखी और फिल्म और टीवी शोज़ की शूटिंग के तमाम समस्याओं पर चर्चा कर इसका हल भी निकाला। उद्धव ठाकरे ने कहा कि चूंकि महाराष्ट्र में कोरोना की स्थिति खराब हो रही है, इस वजह से शूटिंग के दौरान भीड़ कम करें और फिल्मों में डांस सीक्वेंस ना फिल्माएं तो बेहतर होगा। वहीं मीटिंग में मौजूद अभिनेता मनोज जोशी ने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि मुख्यमंत्री खुद भी लॉकडाउन के हित में नहीं है, इसलिए उन्होंने कहा कि फिल्म इंडस्ट्री को खुद ऐसे सख्त व्यवस्था करनी होगी जिससे कोरोना से नियमों का उल्लंघन ना हो। अगर नियमों का पालन ठीक से नहीं हो पाया तो लॉकडाउन लगाने के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं बचेगा। तो इस तरीके से उद्धव ठाकरे तो अपनी तरफ से बात क्लियर कर चुके हैं कि भाई लॉकडाउन एक आखिरी विकल्प तो नहीं है, लेकिन अगर कोई भी तरीका से काम नहीं आता है संक्रमण को फैलने से रोकने में, तो लॉकडाउन ही एक ऐसा तरीका है जिससे कि चेन को ब्रेक किया जा सकता है फैलने की। अब वही एक स्थिति उत्पन्न हो चुकी है सामने। अब ओटीटी की जब हम बात करते हैं तो भाई ओटीटी जो है वहाँ पे दर्शक राजा होता है। जैसे कि सिनेमा घरों में तो भैया ऐसा है कि आप मान लीजिए कि भाई पाँच लोग जाना है मूवी देखने, तो उन पाँचों को ही टिकट खरीदनी है। पर पेपर व्यू में ऐसा नहीं होगा। पेपर व्यू में एक यूज़र को एक टिकट खरीदना पड़ेगा। अब मान लीजिए मैंने मेरे लिए टिकट खरीद लिया डेढ़ सौ रुपये का, उस डेढ़ सौ रुपये में हमारे परिवार के करीब जितने भी छः सात सदस्य हैं वो सबके सब उसके साथ मूवी देख सकते हैं। तो यहाँ से फिल्म निर्माताओं को घाटा होना शुरू होगा। क्यों? क्योंकि एक तो डिजिटल राइट्स भी उसी प्लेटफॉर्म को देने पड़ेंगे भाई जहाँ पे ये लोग मूवी रिलीज़ करेंगे, प्लस जो फ़ायदा इनको एक थिएटर से होता है वो फ़ायदा इनका पाँच से छः गुना नीचे गिर जाएगा। तो ऐसे में मेकर्स को घाटा तो होना तय है, लेकिन जो हाइप है उसको कैश अगर करना है तो इनको मूवी भी जल्दी रिलीज़ करनी होगी, नहीं तो आने वाले समय में घाटा खाने के लिए इनको तैयार रहना पड़ेगा। तो अभी किसी भी तरीके से आप कान पकड़ लीजिए, चाहे इधर से चाहे पीछे से घूम के, घाटा तो खाना ही है। लेकिन अगर कम घाटा खाना है तो ओटीटी पर रिलीज़ कर दो, ज़्यादा घाटा खाना है तो फिर इंतज़ार करो, क्योंकि इंतज़ार तो कोई नहीं कह सकता कि कितना लंबा होगा। क्यों? क्योंकि लॉकडाउन के सामने या संक्रमण के फैलने के सामने कोई भी देश का सीएम सिनेमा घरों को खोलने की इजाज़त तो बिल्कुल भी नहीं देगा, जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए। अब देखना ये होगा कि आने वाले समय में किस तरीके से इंडस्ट्री जो है इन सभी चीज़ों को लेकर रिएक्ट करती है, क्योंकि शूटिंग्स वगैरह भी व्यथित हो रही हैं कई जगह पर और कई जगह से इस तरह की भी खबरें आने लगी कि जो शूटिंग करने वाले लोग हैं उन लोगों ने अब खबर देना बंद कर दी है कि भाई उनके यहाँ पे वायरस निकला है या संक्रमित लोग निकले हुए हैं। क्यों? इससे ये होता है कि भाई जैसे ही खबर सरकार के पास जाती है तो पहली बात तो शूटिंग रुकवा देते हैं, दूसरा नाम भी ख़राब होता है कि भाई वहाँ पे अच्छे इंतज़ाम नहीं थे। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए लोगों ने अब इस चीज़ को बताना भी काफ़ी हद तक बंद कर दिया कि भैया ऐसा है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में जो गौहर खान का केस सामने आया था कि भाई गौहर खान एक जगह से पॉजिटिव आई थी, एक जगह पे नेगेटिव आई थी, और इसी कन्फ्यूजन के मारे उनके ऊपर बैन भी लगा दिया गया ये बोलकर कि भैया वो पॉजिटिव थी, उसके बाद भी उन्होंने शूटिंग जारी रखी, लोगों से मिलना जुलना जारी रखा, जो कि काफ़ी ज़्यादा गलत माना गया और उसी को लेकर उनके ऊपर कार्रवाई भी की गई। अब ये बात अलग है कि वो कार्रवाई का क्या नतीजा निकलता है वो एक अलग बात है, लेकिन फिल्म फेडरेशन ने उनके ऊपर साठ दिनों का बैन भी लगा दिया था कि भाई साठ दिनों तक अब वो किसी भी तरह की शूटिंग में हिस्सा नहीं ले पाएंगी, ना ही उनके साथ कोई और शूट कर पाएगा। अब इतने सारे जब रिस्ट्रिक्शंस आपके ऊपर लग रहे हों तो सीधी सी बात है खुल के शूटिंग तो हो नहीं पाएगी, लेकिन क्योंकि डेडलाइन सामने है, प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करना है, फिल्म अभिनेताओं की और दूसरे लोगों की डेट्स सभी लोगों के पास हैं, तो ऐसे में एक डेडलाइन के ऊपर सभी लोग काम कर रहे हैं और अगर लॉकडाउन लगता है तो सीधी सी बात है सभी को इससे परेशानी होगी। अब बात वही आ जाती है कि OTT पे अगर आपको रिलीज़ करना है तो थोड़ा सा आपको घाटा खाने के लिए तैयार रहना चाहिए, और नहीं तो फिर आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, और इंतज़ार कितना लंबा होने वाला है ये किसी को भी नहीं पता। उम्मीद करते हैं जल्दी ही ये समय बदलेगा और एक बार फिर से सभी लोग अपनी मनचाही जगहों पर जा पाएंगे और अपने एंटरटेनमेंट को अपने तरीके से ले पाएंगे। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।